जमीन से लेकर पानी के अंदर तक सैन्य अभ्यास जो है वो दोनों देशों की सेनाओं की तरफ से किया गया। इसके साथ ही साथ जंगल के इलाकों में ऑपरेशंस को लेकर भी दोनों देशों की तरफ से आपको बता दें ये संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है वो किया गया है। तो भारत और इंडोनेशिया की सेना के बीच आपको बता दें कि संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है वो किया गया है। अजय जांडियाल हमारे सहयोगी अधिक अपडेट्स के साथ इस खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अजय जांडियाल, भारतीय सेना समय समय पर विभिन्न देशों की सेनाओं के साथ साझा जो युद्धाभ्यास है वो करती है और इसी कड़ी में इंडोनेशिया के साथ ये जो युद्धाभ्यास किया गया इसमें खास क्या रहा?
देखिए, सबसे खास चीज ये है कि दोनों देशों के बीच दोनों देशों की सेनाएं जो हैं जब आपस में एक्सरसाइज करती हैं तो इससे यकीनन दोनों के स्किल जो है डेवलप होते हैं, चाहे वो इंडोनेशिया इंडोनेशिया की जवान है स्पेशल फोर्सेस के या फिर भारत के स्पेशल फोर्सेस के जवान है। क्योंकि जम्मू कश्मीर ही नहीं बल्कि अगर आप देखें तो दुनिया में जिस तरह की परिस्थितियां बनी हुई है तो वैसे में सेना जितनी सक्षम होगी, जिस तरीके से ज्यादा स्किल्ड होगी, वो बेहतर जो है वो कहीं ना कहीं परफॉर्म जो है आने वाले समय में कर सकती है। और इसी के, के एवज में आप देखें तो ये गरुड़ा जो ट्वेंटी फोर जो ये नाइन्थ एडिशन चल रही है एक्सरसाइज, इस एक्सरसाइज में भी भारतीय सेना के जो स्पेशल फोर्सेस के जवान हैं ये इंडोनेशिया की फोर्सेस के साथ जो है वो एक साझा अभ्यास, युद्धाभ्यास के तौर पर इसे करेंगे। और इस एक्सरसाइज में कहीं ना कहीं उनके जो कार्य क्षमता है, किस तरीके से वो ऑपरेशन करते हैं, किस तरीके से आगे जो एक दूसरे के जो स्किल्स हैं उसको आदान प्रदान का सिलसिला शुरू होगा। ना सिर्फ ये बल्कि आप देखेंगे तो चाहे वो टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर को डिसमेंटल करना हो, तमाम चीज़ें हो, पानी के भीतर हो या बाहर ग्राउंड पर हो, उन तमाम चीज एक्सरसाइजेस को जो है वो जॉइंटली करने का मकसद साफ है कि दोनों देशों की जो सेनाएं हैं वो अपने स्किल जो है एक दूसरे से शेयर करेंगे और कहीं ना कहीं जो भारतीय सेना है अपनी जो उनकी कार्यकुशलता है या अपनी एक्सरसाइज जो उनकी है उसको जो है उनके साथ साझा करेंगी। तो यकीनन दोनों देशों के रिश्ते ताल्लुकात जो है वो बेहतर तो होंगे ही होंगे, मगर दोनों देशों की फोर्सेज जो है वो भी ज़्यादा और बेहतर तरीके से परफॉर्म करने में सक्षम होंगी आने वाले समय में।
और अजय जांडियाल, जरा ये भी दर्शकों को समझाइए कि इस तरीके के युद्धाभ्यास के पीछे का मकसद क्या होता है। दोनों देशों के संबंध तो मजबूत होते ही हैं, लेकिन जो मिलिट्री कॉपरेशन की बात होती है वो कितनी अहम हो जाती है ऐसे युद्धाभ्यास से?
देखिए, बिल्कुल बेहद ज़रूरी हो जाती है। आप देखें तो इससे पहले भी कई बार जो है इस तरह के युद्धाभ्यास जो है कई देशों के साथ हो चुके हैं। और इंडोनेशिया की बात करें तो इसके साथ ये नाइन्थ एडिशन है जिसमें 40 के करीब जो है वो स्पेशल फोर्सेस के जवान जो है वो इंडोनेशिया के हैं और उतनी ही तादाद जो है वो भारत के सैनिकों की है। और स्पेशल फोर्सेस के जवान खासतौर पर अगर आप देखें तो भारत में जो एक्सरसाइजेज, भारत में जो यहाँ पर चैलेंजेस हैं वो किस तरह से उनसे पेश आते हैं और उसके बाद वो जो उन्होंने यहाँ पे उनकी कार्यकुशलता है, जो उनका काम करने का तरीका, जो ऑपरेशन करने का तरीका है, वो कहीं ना कहीं इंडोनेशिया के फोर्सेस के साथ साझा करेंगे। इससे दोनों देशों की जो मिलिट्री कोऑपरेशन है वो तो बेहतर होती ही होती है, मगर कहीं ना कहीं जो जवान स्पेशल फोर्सेस के हैं उनको भी कुछ और नया सीखने को मिलता है जो नेबरिंग कंट्री होती है उन, उन, उनके साथ जो है वो एक्सरसाइजेज करके, तो उस चीज़ का इस्तेमाल जो है आने वाले समय में किसी भी तरह के ऑपरेशन में जो है वो किया जा सकता है। अगर आप मौजूदा परिस्थितियां देखें तो इस वक्त जिस तरीके से दुनिया भर में आ, कई देश जो है वो जंग के मैदान में खड़े हैं, अगर जम्मू कश्मीर की बात करें या भारत की बात करें तो किस तरीके से चीन और पाकिस्तान जो है वो एक बड़ा चैलेंज है। यहाँ पर किस तरीके से आतंकी आते हैं, वो किस तरह से उस टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर को खत्म करने के लिए फोर्सेज ऑपरेट करती हैं और और बेहतर तरीके से वो क्या कर सकती हैं, उस चीज़ को लेकर जो है वो कहीं ना कहीं और बेहतर चीज़ें जो है इस एक्सरसाइज में। जम्मू कश्मीर में जो आतंकी आए हैं पाकिस्तान से, वो आतंकी जंगलों में बैठे हैं, तो उन जंगलों में कैसे बेहतर तरीके से ऑपरेट करना है, कैसे उनका सफाया करना है, वो उस चीज़ को स्पेशल फोर्सेज जो है वो किस तरीके से तैयार हैं। और जब ये एक्सरसाइज हो रही है तो यकीनन वो उनसे साझा करेंगे और उनसे कहीं ना कहीं जो टैक्टिक्स रहती हैं वो आ, सीखेंगे। तो ये यकीनन आने वाले समय में जो है वो बेहतर आ, दोनों ही देशों के जो फोर्सेस के जवान हैं उनको जो है वो आ, बेहतर करने के लिए और ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा स्ट्रेंथन करेंगी। और उसके साथ साथ कहीं ना कहीं दोनों देशों के बीच के ताल्लुकात जो है इससे और बेहतर होते हैं जब आ, कि आप वहाँ के वेपन्स जो हैं किस तरीके से हैं उसका इस्तेमाल करते हैं, देखते हैं, तो कहीं ना कहीं एक्सपोजर तो है ही है, मगर एक्सपोजर के साथ साथ दोनों देशों की अपनी कोऑर्डिनेशन जो है वो भी कहीं ना कहीं इससे स्ट्रेंथन होती है।
और इस तरीके के ज्वाइंट एक्सरसाइज जब भारत किसी देश के साथ करता है अजय जांडियाल, तो आप जहां से रिपोर्ट कर रहे हैं उसके ठीक बगल में एक देश है पाकिस्तान, उसमें चर्चाएं होती हैं, वहां पर सुर्खियां बनती हैं और आ, पाकिस्तान बिल्कुल पसंद नहीं करता जब भारत किसी देश के साथ ऐसे ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, चाहे वो इंडोनेशिया हो, यूएस हो, क्वाड ग्रुप की मिलिट्री एक्सरसाइज पर भी वो कई बार जो है वो आपत्तियां जता चुका है।
देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा, जब कभी भी भारत जो है कई जॉइंट एक्सरसाइज करता है किसी भी देश के साथ, जैसे आपने बात की है यूएस की या फिर आप इंडोनेशिया की बात करें, कहीं और देशों की बात करें, तो यकीनन पाकिस्तान को मिर्ची ज़रूर लगती है और इसके पीछे की वजह बड़ी साफ है। पाकिस्तान जानता है कि जब भारतीय सेना अगर किसी देश के साथ एक्सरसाइज कर रही है तो उस देश के साथ उसके ताल्लुकात और बेहतर हैं और बेहतर होंगे, और कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट जो है इसमें कहीं ना कहीं बेहतर तरीके से ऑपरेशनल ड्यूटीज़ के लिए को परफॉर्म करना, ऑपरेशंस को परफॉर्म करना, वो सीखने का मौका मिलता है। और पाकिस्तान जैसा देश जो बजाय इन चीज़ों को अपनी सेनाओं को सक्षम बनाने के, वो सिर्फ आतंकवाद को जो है वो अपना पनाह देता रहा और आतंकवाद को चलाता रहा, तो यकीनन उसको ज़्यादा जो है तकलीफ होती है। मगर भारत को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। भारत और भारतीय सेना जो है वो हर तरीके से पाकिस्तान के नापाक इरादों को नाकाम करने में लगी हुई है, मगर उसके साथ साथ भारतीय सेना जो है भारतीय सेना के जो हथियार हैं, इक्विपमेंट्स हैं, गैजेट्स हैं, उसके साथ उसके साथ साथ जो है वो जवानों को भी और अपग्रेड करने में लगातार लगी रहती है।
लगी रहती है और निश्चित तौर पर इस तरीके के ज्वाइंट एक्सरसाइज जो है वो सेना को भी इस तरीके।